मैं इस वीडियो में बताऊंगा बीएचयू के लॉ फैकल्टी के बारे में, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के बारे में। अगर इस वर्ष आप कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट का एग्जाम भर दिए हैं, उसमें बीएचयू को आपने चुना है और एलएलबी करना चाहते हैं बीएचयू से, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर तथ्य के बारे में मैं लॉ फैकल्टी के बारे में बताऊँगा। अगर ये पूरा वीडियो आप देख लेते हैं तो सारे मन में जितने भी डाउट क्वेश्चन होंगे वो समाप्त हो जाएंगे, और अगर कोई प्रश्न रह जाता है तो कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हैं। तो चलिए आइए जानते हैं बीएचयू के लॉ फैकल्टी के बारे में। और bhu law faculty, इसमें कौन-कौन से कोर्स संचालित होते हैं लॉ फैकल्टी के बीएचयू में, जान लीजिए। सबसे जो पहला है वह है एलएलबी, एलएलएम। एलएलएम में तीन कोर्स संचालित होते हैं। एक जो है कि एलएलएम दो वर्ष का रेगुलर कोर्स होता है, इसके बाद एलएलएम एक, एक वर्ष का होता है, और एक एलएलएम जो होता है ह्यूमन राइट्स से संबंधित। ये तीन प्रकार के कोर्स बीएचयू के लॉ फैकल्टी में एलएलएम में होते हैं। इसके बाद बीए एलएलबी संचालित होता है और पीएचडी रिसर्च वगैरह भी होता है। इसके बाद जान लेते हैं एलएलबी के बारे में। एलएलबी से प्रारंभ करते हैं। एलएलबी में देखिए सीटों की संख्या की अगर बात करें तो टोटल दो सौ छियासी सीट है। इसमें मेल और फीमेल यानी छात्र छात्राएं दोनों के लिए सेम है, दो सौ छियासी सीट। इसके बाद फीस की बात करें तो रेगुलर जो फीस है बीएचयू का लॉ फैकल्टी में एलएलबी का, वो बाईस सौ बयासी रुपया है, यानी दो हज़ार दो सौ बयासी रुपया। और पेमेंट की बात करें तो पंद्रह हज़ार। अब प्रश्न आता है कि पेमेंट सीट क्या है। पेमेंट हो जैसे कि दो सौ छियासी सीट है, या इसी में से दस या बारह जो सीट होता है, या इसके बाद जो दस बारह सीट जोड़ी जाती है, लगभग दस से बारह सीट ही उसको अलग से बीएचयू पेमेंट में लेता है। और रेगुलर जो सीट भर जाता है तो दस से बारह सीट पेमेंट पे लिया जाता है और उसमें पंद्रह हज़ार फीस रखा जाता है। इसके बाद एलएलएम का जान लेते हैं। एलएलएम में सीट की संख्या है टोटल सैंतालीस और इसमें रेगुलर जो फीस है वो अट्ठाईस सौ बत्तीस रुपया है और पेमेंट तीस हज़ार है। सेम वही प्रोसेस है कि कुछ सीटें पेमेंट की होती हैं और जो छात्र रेगुलर में ले लेते हैं एडमिशन, सीटें रेगुलर की भर जाती हैं और वो पेमेंट पे लेना चाहते हैं तो तीस हज़ार दे के एलएलएम में भी कर सकते हैं, कुछ सीटें रहती हैं। इसके बाद जान लेते हैं कि बीए एलएलबी के बारे में। बीए एलएलबी में जो सीट की संख्या है वो टोटल चौहत्तर। इसके बाद फीस इसमें देखिए, इसमें क्या है कि रेगुलर बाईस सौ बयासी और पेमेंट में साठ हज़ार रुपया है। इसमें क्या है कि इन दोनों जैसा नहीं है, इसमें क्या है कि ये दोनों देना होगा। अगर आपका बी एल एल में एडमिशन हो जाता है तो ये साठ हज़ार देना होगा और प्लस ये बाईस सौ बयासी दोनों मिलाकर देना होगा, क्योंकि ये स्पेशल कोर्स है। इसमें क्या है कि ये एक ही फीस देना होता है, या तो आप रेगुलर में लेंगे तो बाईस सौ बयासी, पेमेंट में लेंगे तो पंद्रह हज़ार, दोनों में से एक देना होगा, लेकिन इसमें दोनों को जोड़कर लिया जाएगा बी एल एल बी में फीस। इसके बाद जान लेते हैं कि कोर्स डिटेल्स। बहुत सारे वीडियो हमने एल एल बी के संबंध में और बी एच यू के संबंध में बना के रखा, हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं।
इसमें जो होता है कोर्स डिटेल के बारे में हमें बताया। इसके बाद एडमिशन, एलएलबी में एडमिशन कैसे होता है, तो एलएलबी में एडमिशन के लिए ग्रेजुएशन में 50% मार्क के साथ आप पास हैं, चाहे साइंस से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट्स से हो, अगर ग्रेजुएशन आप पास किए हैं तो एलएलबी में एडमिशन ले सकते हैं। एलएलबी में एडमिशन के लिए कोई उम्र सीमा की बाध्यता नहीं है। इसके बाद एलएलएम में एडमिशन के लिए आपको एलएलबी 50% मार्क्स के साथ पास होना होगा, तब जाके आप एलएलएम कर सकते हैं। और बीए एलएलबी इंटर में आप 50% मार्क्स के साथ पास हैं तो बीए एलएलबी कर सकते हैं। इस सब का विवरण हमने कोर्स डिटेल्स प्लेलिस्ट में बना रखा है, हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। इसके बाद जान लेते हैं कि जो BHU law faculty hostel के बारे में बारे में देखिए, इसमें जो लॉ फैकल्टी है इसमें तीन हॉस्टल है। जो सबसे पहला है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर छात्रावास, इसका जो टोटल फीस है वो 4750 यानी सैंतालीस सौ पचास रुपया फीस है। इसके बाद जो सेकेंड नंबर का हॉस्टल है लॉ फैकल्टी का वो है भगवान दास, फीस है सेम उतना ही 4750। इसके बाद जो थर्ड हॉस्टल है वो है चाणक्य, फीस है 5360 रुपया। इस प्रकार से बीएचयू में तीन हॉस्टल हैं, अलग-अलग कैटेगरी के सभी हॉस्टल हैं। इसके बाद बीएचयू के लॉ फैकल्टी में एक लाइब्रेरी भी है, बड़ा लाइब्रेरी है। और बीएचयू का अलग लाइब्रेरी है जो सेंट्रल लाइब्रेरी है वो बहुत बड़ा है, उसका अलग विषय है। बी बीएचयू के लॉ फैकल्टी का अपना एक लाइब्रेरी है पढ़ने के लिए। इसके बाद हेल्थ की सुविधा मिलता है जो बीएचयू के छात्र को मिलता है, वहीं हेल्थ की सुविधा। इसके बाद बीएचयू के लॉ फैकल्टी में मूट कोर्ट है, यानी कि आज जो भी छात्र करना चाहते हैं वो मूट कोर्ट के बारे में भी हमने बताया है, जाके हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कि मूट कोर्ट क्या है, कैसे काम होता है। मूट कोर्ट का प्रतियोगिता बीएचयू में हमेशा आयोजित होता है, इंटर यूनिवर्सिटी आयोजन किया जाता है। इसके बाद देश के जितने भी मुख्य न्यायाधीश या अन्य हाई कोर्ट के जजेस होते हैं सबको बुलाकर मूट कोर्ट में एक सेमिनार वगैरह आयोजित किया जाता है। इसके बाद छात्रों को जो एलएलबी के छात्र होते हैं और न्यायालय में जब प्रैक्टिस करने जाएंगे उसका प्रैक्टिस मूट कोर्ट में किया जाता है। तो आप इस वीडियो को हमारे चैनल में देख सकते हैं कि मूट कोर्ट क्या है। इसके बाद लॉ फैकल्टी की अलग की बात करें तो इसमें इस वर्ष जो सीयूटी हो रहा है common university entrance test LLB का सिलेबस जान लेते हैं कि क्या है। जो छात्र इस वर्ष देना चाहते हैं वो तैयारी में लगे होंगे। सिलेबस इसका 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप का, उसमें इंग्लिश कंप्रीहेंशन रहेगा, सामान्य जो इंग्लिश रहता है। इसके बाद जीके जनरल नॉलेज रहेगा। इसके बाद कंप्यूटर बेसिस यानी कंप्यूटर के कुछ नॉलेज भी पूछे जाएंगे, सामान्य प्रश्न। इसके बाद general aptitude and logical reasoning, सामान्य कुछ मैथ या रीजनिंग के जो प्रश्न होते हैं ज़्यादा कठिन नहीं, उस टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे और माइनस मार्किंग की भी व्यवस्था होती है। और ये जो एग्ज़ाम है वो एनटीए द्वारा, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आयोजित किया रहा है और टोटल ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। इसके बाद जान लेते हैं कि बीएचयू के लॉ फैकल्टी में 75% अटेंडेंस अनिवार्य है। अगर आप इसमें लॉ फैकल्टी में एडमिशन ले लेते हैं तो रेगुलर क्लास जाना अनिवार्य है। 75% से अगर कम है तो आप परीक्षा नहीं दे सकते हैं। ये वास्तविकता है, अन्य यूनिवर्सिटियों की तरह नहीं है कि आप नहीं गए या मात्र कहने मात्र का है कि पचहत्तर प्रतिशत होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। वो अलग यूनिवर्सिटियों का अलग विषय है, लेकिन इसमें बीएचयू में अगर कम है तो आपका एडमिट कार्ड रोक दिया जाएगा। आप लाख कोशिश कर लीजिए तब भी जाके एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा जब तक कोई रीज़न नहीं दिखा देते बीएचयू को। इसके बाद क्लास क्लास छः से सात घंटा लगातार डेली प्रतिदिन चलना ही चलना है। ये बीएचयू के लॉ फैकल्टी के क्लास की मैं बात बता रहा हूँ। छः से सात घंटा सुबह से शाम तक, बीच में एक घंटे का इंटरवल होता है। इसके बाद जानते हैं कि क्वालिटी कंटेंट, बीएचयू के प्रोफेसर जो होते हैं वो अपने आप में एक विद्वान होते हैं। सारे सब्जेक्ट के आपको प्रोफेसर मिल जाएंगे, अच्छा लेक्चर देते हैं, अच्छा क्वालिटी से पढ़ाते हैं। सीआरपी, सीपीसी आदि जो कठिन कठिन विषय भी होते हैं लॉ में, उन सबके मर्मज्ञ विद्वान प्रोफेसर बीएचयू के लॉ फैकल्टी में हैं। आपको पढ़ने में बहुत ही मज़ा आएगा। अगर एडमिशन हो जाता है तो बहुत सौभाग्य की बात है कि बीएचयू के लॉ फैकल्टी में आप पढ़ेंगे। अगर कोई भी प्रश्न आपके लॉ फैकल्टी बीएचयू के बारे में है तो कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं और जहां तक हो सके मैं प्रश्न का जवाब देने का प्रयास करूंगा। इस प्रकार से हमने बीएचयू के लॉ फैकल्टी के बारे में जितना जानकारी था हमने बताने का प्रयास किया।